नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक भारत के प्रमुख बांध में लाया हूं, जो कि आपके आने वाले ग्रुप डी एग्जाम जो कि 2022 में फरवरी होने वाला है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है दोस्तों। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर हमारे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि हम आने वाले ग्रुप डी एग्जाम के लिए लगातार तैयारी करा रहे हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा वीडियो समय न गवाते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की बात। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं तो है, भारत का जो सबसे लंबा बांध कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आपको बताना है इनमें से जो भारत का सबसे लंबा बांध है वह कौन सा है। इसके राइट आंसर बात करें दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी हीराकुंड बांध, जो कि भारत का सबसे लंबा बांध है। इसकी बात करें तो यह उड़ीसा राज्य के संबलपुर जिले में बना हुआ है और इस बांध की लंबाई की बात करें दोस्तों तो 26 किलोमीटर है, जो कि भारत में किसी भी बांध में सबसे ज़्यादा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, तिलैया बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, इनमें से बताना है कि जो तिलैया बांध परियोजना है वो किस नदी पर स्थित है। राइट आंसर बात करें दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी बराकर। जो तिलैया बांध है वो भारत के झारखंड राज्य के सबसे प्रचलित बांधों में से एक है। यह बराकर नदी पर स्थित है और इस बांध का जो नाम है वो आमतौर पर झुमरी तिलैया के साथ लिया जाता है। इस बांध की ऊंचाई की बात करें तो 100 फीट 100 फीट ऊंचाई वाले तिलैया बांध का नाम भारत के सबसे प्रचलित बांधों की सूची में आता है। यह बांध 1200 फीट लंबा है तथा दामोदर नदी में आने वाली विशाल बाढ़ को रोकने के उद्देश्य से इसको बनाया गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। <coughs> सॉरी, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है दोस्तों। आपको बताना है कि जो सरदार सरोवर बांध है वो इनमें से किस नदी पर स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी नर्मदा नदी पर। सरदार सरोवर जो कि भारत का दूसरा सबसे बड़ा बांध है दोस्तों, यह नर्मदा नदी पर बना है और इसकी ऊंचाई की बात करें तो 138 मीटर ऊंचा है और लंबाई जो कि 1210 मीटर है। नर्मदा नदी पर बनने वाले 30 बांधों में सरदार सरोवर और महेश्वर दो सबसे बड़ी बांध परियोजनाएं हैं और इनका जो कि लगातार विरोध होता रहता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर स्थित है? इनमें से चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि नागार्जुन सागर बांध है वो किस नदी पर स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी कृष्णा नदी पर। नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी पर स्थित है और नागार्जुन सागर बांध परियोजना भारत के तेलंगाना राज्य में स्थित एक प्रमुख नदी घाटी परियोजना है। दोस्तों, इस बांध को बनाने की परिकल्पना जो हुई थी उन्नीस में नहीं 1903 ईस्वी में अंग्रेजों के समय की गई थी और 10 दिसंबर 10 दिसंबर 1955 में इस बांध की नींव तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखी थी। नागार्जुन सागर जो बांध है वो हैदराबाद से 150 किलोमीटर दूर कृष्णा नदी पर स्थित है। इसका निर्माण जो हुआ था दोस्तों उन्नीस में पूरा हुआ था और 4 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने इसको चालू किया था। आपको बता दें, इस बांध से जो निर्मित नागार्जुन सागर झील है वो दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मानव निर्मित झील भी है। तो इस इंपॉर्टेंट पॉइंट को आप लोग याद जरूर करिएगा दोस्तों। अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। तो इडुक्की बांध किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि जो इडुक्की बांध है वो किस नदी पर स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी पेरियार नदी पर। इडुक्की बांध जो कि एक द्विवलय चापाकार बांध है जो पेरियार नदी पर दो ग्रेनाइट पहाड़ियों जिनका स्थानीय नाम कुरवान तथा कुर्ती के मध्य भारतीय राज्य केरल में स्थित है। इसकी ऊंचाई की बात करें दोस्तों तो एक सौ सड़सठ दशमलव छः आठ मीटर, लगभग 550 फीट की ऊंचाई के साथ एशिया के सबसे ऊंचे चाप बांधों में से एक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। बगलीहार बांध किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि जो बगलीहार बांध है वो किस नदी पर स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी चिनाब नदी पर। जो बगलीहार बांध है वो चिनाब नदी पर स्थित है और यह भारत के जम्मू क्षेत्र के डोडा क्षेत्र में पाकिस्तान की ओर बहने वाली चिनाब नदी पर बना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं और इसके उद्घाटन की बात करें दोस्तों तो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने इसका उद्घाटन किया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मेट्टूर बांध किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि जो मेट्टूर बांध है वो इनमें से किस नदी पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी कावेरी नदी पर। मेट्टूर बांध जो कि भारत के बड़े बांधों में से एक है, यह तमिलनाडु में है और कावेरी नदी पर स्थित है, जहां पर नदी समतल पर प्रवेश करती है। इसकी कुल लंबाई की बात करें दोस्तों तो 1700 मीटर और तिरानवे दशमलव चार बिलियन घन फीट इसकी क्षमता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, माता टीला बांध किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि जो माता टीला बांध है वो किस नदी पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी बेतवा नदी पर। माता टीला की बात करें दोस्तों तो यह बेतवा नदी पर ललितपुर जिले में स्थित है। माता टीला बांध से एक सौ छः ज़ीरो लाख घन मीटर पेयजल उपलब्ध होता है। यह परियोजना से झांसी, जालौन, हमीरपुर, ग्वालियर जिले लाभान्वित होते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अलमाटी बांध किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि जो अलमाटी बांध है वो किस राज्य में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कर्नाटक में। अलमाटी बांध परियोजना जो कि उत्तरी कर्नाटक में कृष्णा नदी पर स्थित है। यह परियोजना 2004 2005 में बनकर तैयार हुआ था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, रणजीत सागर बांध किस नदी पर स्थित है? आपको बताना है कि जो रणजीत सागर बांध है वो इनमें से किस नदी पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी रावी नदी पर। रणजीत सागर बांध को ही थीएट बांध, थीएट डैम, थीएम डैम भी कहा जाता है। यह जल विद्युत परियोजना जो कि पंजाब सरकार द्वारा पंजाब और जम्मू कश्मीर राज्य की सीमा पर निर्मित की गई है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बना है? आपको बताना है कि जो भाखड़ा नांगल बांध है वो इनमें से किस नदी पर बना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी सतलज नदी पर भाखड़ा नांगल बांध निर्मित है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है दोस्तों, आपको बताना है जो भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध है वो कौन सा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों टिहरी बांध। ये गलत है, हीराकुंड बांध। इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन है तो टिहरी बांध है, जो कि उत्तराखंड राज्य के टिहरी गढ़वाल जिले में स्थित है। यह बांध जो कि भागीरथी और भिलंगना नदियों के संगम पर बना है और इसे स्वामी रामतीर्थ सागर के नाम से भी जाना जाता है। इसकी ऊंचाई की बात करें दोस्तों तो 261 मीटर इसकी ऊंचाई है, जो भारत का सबसे ऊंचा तथा बड़ा बांध है और विश्व का पांचवां सबसे ऊंचा बांध है और दुनिया का दू दुनिया का आठवां सबसे बड़ा बांध है। इस बात को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, रणजीत सागर बांध किस राज्य में स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बताना है कि जो रणजीत सागर बांध है वो इनमें से किस राज्य में स्थित है। आपको इसके पहले मैंने बताया इसके बारे में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी पंजाब में। जो रणजीत सागर बांध है वो किस राज्य में स्थित है तो पंजाब राज्य में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मैथान बांध किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि जो मैथान बांध है वो इनमें से किस राज्य में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी झारखंड में। मैथान बांध जो कि झारखंड राज्य के धनबाद के पास बास बाढ़ नियंत्रण के उद्देश्य से बराकर नदी पर मैथन बांध का निर्माण किया गया था। दामोदर घाटी में मैथन बांध का जलाशय सबसे बड़ा जलाशय है और यह बांध पूरे दक्षिण पूर्व एशिया में पहला भूमिगत बिजली स्टेशन भी है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कोयना बांध किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन है, बताना है कि जो कोयना बांध है वो इनमें से किस राज्य में स्थित है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी महाराष्ट्र में। कोयना बांध का निर्माण की बात करें हम दोस्तों तो यह अठारह में हुआ था। यह सांगली जिले की कोयना नदी में बना है और यह महाराष्ट्र का सबसे बड़ा बांध है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पे स्थित है? आपको बताना है कि जो रानी लक्ष्मीबाई बांध है वो किस नदी में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी बेतवा नदी पर। रानी लक्ष्मी बांध बेतवा नदी पर स्थित है, जो कि झांसी जिले में बेतवा नदी पर माता टीला बांध से गुरस राय और मंदर नामक दो नहरें निकलती हैं, जो हमीरपुर और जालान जिलों को लगभग लाखों एकड़ भूमि सिंचित करती हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नगी बांध किस राज्य में स्थित है? आपको बताना है कि जो नगी बांध है वो इनमें से किस राज्य में स्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी बिहार में। नगी बांध जो कि बिहार राज्य में स्थित है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा तो एक लाइक जरूर करिएगा दोस्तों, आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। आपको आगे भी इसी तरीके से लगातार topic wise video daily basis पे मिलते रहेंगे। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। टिहरी बांध निम्न में से किन नदियों के संगम पर स्थित है? ऑप्शन है, चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि जो टिहरी बांध है वो निम्न में से किन नदियों के संगम पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी भागीरथी भिलंगना। टिहरी बांध की बात करें तो यह एक विकास परियोजना, एक प्राथमिक बांध है जो उत्तराखंड राज्य के टिहरी जिले में स्थित है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? आपको बताना है कि जो जोग जलप्रपात है वो इनमें से किस नदी पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी शरावती नदी पर। बात करें जोग जलप्रपात की तो यह कर्नाटक में शरावती नदी पर स्थित है और यह चार छोटे छोटे प्रपातों राजा, रॉकेट, रोरर और रानी से मिलकर बना है। इसका जल दो सौ तिरपन मीटर की ऊंचाई से गिरकर बहुत ही सुंदर उपस्थित प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? आपको बताना है कि जो धुआंधार जलप्रपात है वो इनमें से किस नदी पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी नर्मदा नदी, जो कि धुआंधार जलप्रपात है वो जबलपुर के मध्य प्रदेश का एक महत्वपूर्ण पर्यटक स्थल भी है और 10 मीटर की ऊंचाई से गिरने वाले इस प्रपात की अनुपम छटा है। इसकी उत्पत्ति नर्मदा नदी से होती है और यह यह सुरम्य प्रपात प्रसिद्ध संगमरमर की चट्टानों से निकलता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, फरक्का बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि फरक्का बांध परियोजना है इनमें से किस नदी पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हुगली नदी। फरक्का बांध जो कि पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद जिले में गंगा नदी पर बनाया गया है और यह 2240 मीटर लंबा है। यह Farakka super thermal power station को भी पानी देता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, मयूराक्षी बांध परियोजना किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन है, बताना है कि जो मयूराक्षी बांध परियोजना है वो किस राज्य में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी पश्चिम बंगाल में ही। मयूराक्षी नदी जो कि मोर नदी भी कहलाती है, भारत के पश्चिम बंगाल और झारखंड राज्यों में बहने वाली एक नदी है। यह हुगली नदी की उपनदी भी है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तुलबुल बांध परियोजना किस नदी पर है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि जो तुलबुल बांध परियोजना है वो किस नदी पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए झेलम नदी। तुलबुल बांध परियोजना जो कि जम्मू कश्मीर राज्य में झेलम नदी पर स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, उकाई बांध किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है जो उकाई बांध है वो इनमें से किस राज्य में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी गुजरात में। उकाई परियोजना भारत की नदी घाटी परियोजना में से एक है। इस परियोजना के अंतर्गत उकाई बांध ताप्ती नदी पर गुजरात राज्य के सूरत जिले में बनाया गया है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। शिव समुद्रम बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि जो शिव समुद्रम बांध परियोजना है वो किस नदी पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी कावेरी नदी पर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, थीन बांध किस नदी में स्थित है? आपको बताना है कि इनमें से जो थीन बांध है वो किस नदी पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी रावी नदी पर। पंजाब व जम्मू कश्मीर राज्य के बॉर्डर पर पठानकोट जिला में रावी नदी पर बना बांध सन 1972 में बनना प्रारंभ हुआ और यह 1999 में बनकर तैयार हुआ था। इस बांध का नाम भी बदल दिया गया है, अब इसे महाराजा रंजीत सिंह बांध के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, इस बात को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, टनकपुर बांध परियोजना कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि इनमें से जो टनकपुर बांध परियोजना है वो कहाँ पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी उत्तराखंड राज्य में टनकपुर बांध परियोजना स्थित है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, श्रीशैलम बांध परियोजना कहाँ स्थित है? आपको बताना है कि जो श्रीशैलम बांध परियोजना है वो इनमें से किस राज्य में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी आंध्र प्रदेश में। श्रीशैलम बांध जो कि आंध्र प्रदेश राज्य में कुरनूल जिले के श्रीशैलम में कृष्णा नदी के पार एक महत्वपूर्ण बांध परियोजना है। और श्रीशैलम बांध जो कि देश की बारह सबसे बड़ी पनबिजली योजनाओं में से एक है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? चार ऑप्शन है आपके पास, बताना है कि इनमें से कौन सा सही नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी तिलैया बांध, जो कि कुनार नदी पर स्थित नहीं है। बाकी जो तीन है वो सही हैं। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि हम आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रहा है, आगे वीडियो बनाता रहूँगा। आपको अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि हम आने वाले ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी लगातार आपको इस चैनल के माध्यम से कराते रहेंगे और डेली बेसिस पे आपको वीडियो मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।